माहा वेलकम कहती है आपको माहा के किचन में। तो देखिए आज क्या बनने जा रहा है माहा के किचन में। आज मैं बनाने जा रही हूँ अपने किचन में बहुत ही ज़बरदस्त सी, मज़ेदार सी Karachi Green Chutney. बहुत ही मज़ेदार होती है और अमूमन जो है आप देखते हैं कि समोसों के साथ, पकौड़ों के साथ, शॉप्स में भी जो है पकौड़ों समोसों की जो शॉप्स होती है उसके साथ एक चटनी दी जाती है, लेकिन वो बहुत पतली होती है, बिल्कुल पतली पतली सी होती है। आज हम बनाएंगे थोड़ी सी थिक, ताकि जब हम उसमें डिप करें समोसे, पकौड़े, रोल, कचौरी कुछ भी, तो उसके ऊपर लगे थोड़ा सा कि हाँ आपने कोई चटनी में डिप किया है। तो वो मज़ेदार सी चटनी बनाने के लिए सिंपल इंग्रेडिएंट्स लेकर आई हूँ। हमेशा की तरह बहुत ही झटपट और बहुत ही लजीज चटनी बनाएंगे आज हम अपने किचन में। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर जो इंग्रेडिएंट्स निकाले हैं बहुत ही सिंपल हैं, बिल्कुल अभी हम आपको बताएंगे क्वांटिटी इसकी और मेथड के साथ। आ, सबसे पहले मैं बताती चलूँ, कराची की जो बड़ी बड़ी शॉप्स हैं जहाँ के मशहूर समोसे, रोल, पकौड़े, पैटीज़ वगैरह, उसके साथ ये चटनी सर्व की जाती है। बहुत ही मशहूर, बहुत ही टेस्टी। तो बढ़ते हैं अपनी रेसिपी की तरफ और जानते हैं कि इसके लिए किस क्वांटिटी में हमें क्या चीज़ दरकार है। हरा धनिया एक गट्ठी, पुदीना हाफ गट्ठी, इमली का पल्प चार टेबल स्पून, दही चार टेबल स्पून, एक बड़ी हरी मिर्च, one teaspoon ginger garlic paste, half teaspoon नमक। और हाफ टी स्पून ही चाट मसाला। तो बढ़ते हैं अपनी रेसिपी की तरफ और बनाते हैं क्विक सी मज़ेदार सी Karachi Green Chutney. यहाँ मैंने ग्राइंडर में सबसे पहले हरा धनिया, पुदीना मैंने अच्छी तरह से धो के काट के रखा था, तो हम पहले इसमें ऐड कर रहे हैं हरा धनिया। आप अपनी नीड के मुताबिक इसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं क्वांटिटी को, और नमक भी आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो अभी मैंने ऐड किया हरा धनिया और अब मैं इसमें ऐड करने जा रही हूँ पुदीना, जिसको मैंने इस तरह से मोटा-मोटा थोड़ा सा काट लिया था।
इसको हम ऐड करेंगे। बहुत ही खुशबू इतनी ज़बरदस्त आ रही है इसकी फ़्रेश हरा धनिया और पुदीने की। अब हम इसके अंदर हरा धनिया पुदीना डालने के बाद डालेंगे हरी मिर्च। अच्छा, हरी मिर्च इसमें बहुत ज़्यादा नहीं डालनी चाहिए, सिर्फ आपको थोड़ा सा टेस्ट, थोड़ी सी मिर्च की थोड़ी सी तेज़ी आनी चाहिए इसमें। बाकी बाकी चीज़ों का फ्लेवर जो इसमें हम ब्लेंड करेंगे बहुत ही मज़ेदार इसका फ्लेवर बनेंगे, वो ज़्यादा अच्छा टेस्ट बनता है। दही, मिर्च और ये मैं अभी ऐड कर रही हूँ लहसुन अदरक का पेस्ट। तो इसमें बहुत ज़्यादा मिर्च डालने से उसका जो चटनी है उसका टेस्ट ख़राब हो जाता है। तो बैलेंस टेस्ट के लिए हम एक हरी मिर्च इतनी क्वांटिटी के लिए काफ़ी है। साथ ही इसमें डाल रहे हैं चाट मसाला, बहुत ही मज़ेदार सा ये इसके तमाम फ्लेवर्स को बैलेंस करता है और बहुत ही ज़बरदस्त सा उसको एक टेस्ट देता है। नमक ऐड किया मैंने हाफ़ टी स्पून और मुझे लगता है इतना इसके लिए इनफ है, बहुत ज़्यादा तेज़ नमक इसमें मज़ा नहीं आता आप, लेकिन जो लोग तेज़ खाते हैं वो उसमें अपनी नीड के मुताबिक डाल सकते हैं। आखिर में मैं इसको, मैंने इमली को भिगो के छान लिया था, गुठलियाँ अलग कर ली थी और अब मैंने इसके अंदर ऐड किया फोर टेबल स्पून इमली का पल्प और अब हम इसको कर लेते हैं ग्राइंड पहले, उसके बाद बाद में हम आखिर में इसमें दही ऐड करके ग्राइंड करेंगे। तो चलें पहले इसको ग्राइंड कर लेते हैं अच्छी तरह से। पानी डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने इसमें जो इमली का पल्प डाला है उसके वो इतना इनफ है इसको बेहतरीन कंसिस्टेंसी देने के लिए। पानी हमने बिल्कुल एक ड्रॉप भी इसके अंदर ऐड नहीं किया। अच्छी तरह से इसको ग्राइंड करेंगे। ग्राइंड करने के बाद मैं आपको दिखाऊंगी कि किस स्टेज पे हमें इसके अंदर ऐड करना है दही। बहुत ही बैलेंस इसके अंदर हमने जो क्वांटिटी रखी है, बहुत ज़बरदस्त सा टेस्ट बनाने के लिए बहुत ही ज़रूरी है कि आप हर चीज़ जो है बैलेंस क्वांटिटी में लें ताकि आप जो भी चीज़ बनाने जा रहे हैं उसका टेस्ट बहुत ही शानदार बने। ये देखिए, अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे दही। दही भी इससे ज़्यादा ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, तीन टेबल स्पून इस क्वांटिटी के लिए बिल्कुल बैलेंस और परफेक्ट है। तो जब इसके अंदर हमने ऐड किया दही, अब हम इसको करेंगे मज़े से ग्राइंड। बहुत ही ज़बरदस्त हमारी चटनी तैयार होने वाली है और आपके ख़ास तौर पे अफ्तार या ईद के लिए अगर आप इसको बनाएं तो बहुत मज़े की लगेगी। आपके ईद लंच पे, डिनर पे आप जो रखते हैं, ख़ास तौर पे कुछ ऐसी चीज़ें, पैटीज़ वगैरह रख रहे हैं, रोल रख रहे हैं, समोसे हैं, पकौड़े हैं, कोई भी आप डम्पलिंग्स इसके लिए इसमें आप उसके लिए इसको सर्व कर सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार लगती है और सभी इसको बहुत शौक़ से खाते हैं। तो चलें, इसको भी हमने ग्राइंड कर लिया और अब हम इसको अपने जार में निकाल लेंगे। ये जनाब हो गई हमारी चटनी तैयार। अब हम इसको अपने जार में निकालेंगे और इतने आराम से, ये आराम से हफ़्ता दस दिन आपके फ्रिज में एयर टाइट जार में अगर आप इसको किसी भी कंटेनर में डाल के रख लेती हैं तो बहुत ही ज़बरदस्त आपकी ये हफ़्ता दस दिन तो आराम से निकाल देती है, बिल्कुल ख़राब नहीं होती।
लेकिन कोशिश करें कि वही कहूँगी कि गीला चम्मच इसमें ऐड ना करें। और दूसरा ये कि जार को अच्छी तरह से बंद करके रखें और हफ़्ता दस दिन तक आप इसको इंजॉय कर सकते हैं। तो ये देखिए, बेहतरीन सी हमारी चटनी तैयार हो गई है। इसकी कंसिस्टेंसी भी मैं आपको दिखाती हूँ कि किस कंसिस्टेंसी में, ये देखिए बिल्कुल पतली भी नहीं रखी हमने इसको और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं किया। तो बहुत ज़बरदस्त सी हमारी चटनी बनके तैयार हो गई है। अब आप इसको किसी भी डम्पलिंग्स के साथ अपने सर्व कर सकते हैं और इंजॉय कर सकते हैं। तो चल इसको मैं करती हूँ डिश आउट। उम्मीद है कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। इसको ज़रूर बनाइएगा और comments में बताइएगा कि कैसी बनी। और फिर मिलेंगे इंशाअल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।